दोस्तों, आज मैं लेके आ गया आपके लिए excel का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। यहाँ पे आप देखिए मेरे पास कॉलम बी में कुछ कंट्री के नेम्स लिखे हुए हैं, कॉलम सी मेरे पास ब्लैंक है जो कि मुझे फिल करवाना है। ये फिल मुझे दूसरे टैब से करवाना है। हमारे दूसरे टैब में चलते हैं। यहाँ पे देखिए कंट्री के नेम्स हमारे रो वाइज हैं और उनकी वैल्यूज भी जो हमें पॉपुलेट करानी है वो भी रो वाइज है। बट इनका आंसर क्या आना चाहिए? अगर अफगानिस्तान मैच होता है, let's take ये अफगानिस्तान, अगर ये मैच होता है तो मुझे ये वाली वैल्यू दो। यहाँ पे अल्बेनिया मैच होता है मेरे पहले वाली शीट में तो मुझे ये वाली वैल्यू दो। तो ऐसा कौन सा function या formula है जो हम अप्लाई कर सकते हैं और ऐसा आंसर ला सकते हैं? बेसिकली ये क्वेश्चन मुझे मिस्टर अमित ने किया था, उन्होंने मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन किया हुआ है। उनके इंटरव्यू में पूछा गया था क्या ये हम offset के थ्रू निकाल सकते हैं, बट उन्होंने ये क्वेश्चन ड्रॉप कर दिया था, स्किप कर दिया था, वो नहीं निकाल पाए थे, तो उन्होंने मुझे ये क्वेश्चन किया, मैं आप लोगों के लिए लेके आ गया। अगर आप लोगों के पास भी कोई ऐसे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है जो आप चाहते हो दुनिया सीखे और मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊं, तो आप लोग मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके अपने excel के क्वेश्चन पोस्ट करो, मैं वो चेक करूंगा, अगर इंटरेस्टिंग लगेगा मैं डेफिनेटली उसके ऊपर वीडियो लेके आऊंगा। तो ये हम लगाते हैं offset के थ्रू। मैंने लगाया इक्वल्स टू offset. सबसे पहले यहाँ पे देखिए ये बोलता है रेफरेंस। रेफरेंस का मतलब आप कहाँ पे ये जो कंट्रीज हैं कहाँ पे ढूंढना चाहते हो, ठीक है। मैं सबसे पहले चलता हूं अपने दूसरे वाले टैब में, मैं बोलता हूं ए वन से आप ढूंढना शुरू करो। मैंने अभी तक इन्हें ये नहीं बताया है ए वन से कहां, नीचे की तरफ या अपने राइट की तरफ, मैंने अभी तक कुछ नहीं बताया। मैंने सिंपल बोला ए वन से ढूंढना शुरू करो। अब ए वन को मैंने यहाँ पे आप देख सकते हैं ए वन है, मैंने एफ फोर दबा के फ्रीज कर दिया। तो जैसे ही मैंने फ्रीज कर दिया ये मेरा पूरे का पूरा रेफरेंस फ्रीज हो गया है। अब मैं लास्ट में आता हूं, मैं यहाँ पे कॉमा देता हूं। जैसे मैं कॉमा दूंगा तो ये देखिए यहाँ पे रोज हाईलाइट हो गया। अब ये बोलता है आपको आंसर कौन से वाले रो से चाहिए। ओके, तो आंसर हमारा, हम अपने दूसरे टैब में चलते हैं, आंसर हमारा ये है सेवेंथ वाला रो। बट अगर आप कैलकुलेट करोगे तो एग्जैक्टली ये सेवेंथ रो नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी अफगानिस्तान हमारा फर्स्ट रो में है। तो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे अफगानिस्तान, क्योंकि हमने ये ए वन को फ्रीज करवा दिया, हमें बोलना है वन, यहाँ पे आप देखिए ये one two three four five and six. अब जो भी आंसर है मुझे सिक्स रो से चाहिए। तो यहाँ पे सिंपल सिंपल ये शीट का नेम ले लिया, आप शीट का नेम को डिलीट कर दीजिए और मैंने सिक्स दे दिया, क्योंकि अफगानिस्तान यहां से ढूंढना शुरू करे और इस रो में जो भी आंसर हो वो मुझे दे दे, ठीक है। मगर अभी हमने उसे कॉलम नहीं बताए हैं कि इस रो में कौन सा कॉलम। उसके लिए हम क्या करेंगे, हम एक कॉमा देते हैं। अब कॉलम, ये देखिए कॉलम आ गया यहाँ पे। अब कॉलम का रेफरेंस देने के लिए हमने एक लगाया M A T C H match function.
सबसे पहले बोलता है लुकअप वैल्यू, मतलब मुझे क्या ढूंढना है। तो आपको जो ढूंढना है वो है ये रहा मेरे पहले वाले शीट में अफगानिस्तान। तो मेरी लुकअप वैल्यू क्या हो गई, मैंने अफगानिस्तान बी टू को सिलेक्ट कर लिया, ठीक है, कॉमा। अब ये बोलता है यहाँ पे लुकअप एरे। लुकअप एरे क्या है, मतलब ये अफगानिस्तान मैं कहाँ पे ढूंढूं, ठीक है। सेकंड वाले टैब में जाना है और ये जो सबसे ऊपर वाला रो है ये वाला, इसको आपने सिलेक्ट कर लेना है। अब देखिए ये क्या करेगा, अफगानिस्तान को यहाँ पे ही ढूंढता रहेगा, जहां तक भी इसे अफगानिस्तान मिला तो वो मुझे उसका आंसर देगा। अब मैंने ये वाला रो को सिलेक्ट कर लिया। अब इनको सिलेक्ट करते वन इस टू वन को एफ फोर दबा के फ्रीज कर लो। तो ये कुछ मेरा function बन गया है। अब फाइनली मुझे एक कॉमा देना है, ये बोलता है एग्जैक्ट मैच, मैंने कहा जी बिल्कुल एग्जैक्ट मैच, और मैंने अभी के लिए ब्रैकेट क्लोज कर दिया और एंटर। इसने मुझे वैल्यू जीरो ला के दे दी। क्यों? क्योंकि इसने क्या किया, अफगानिस्तान इसे यहाँ पे मिला, ये नीचे आया सिक्स्थ रो तक, सिक्स्थ रो में ये आगे की तरफ गया और इसे यहाँ पे कुछ भी वैल्यू नहीं मिली, यहाँ नल है। अगर मैं यहाँ पे टू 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 डाल देता हूँ और एंटर करता हूँ तो ये देखो ये क्या करेगा, यहाँ पे टू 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 वैल्यू ला के दे रहा है। बट हमें ये वैल्यू नहीं चाहिए, हमें कौन सी वैल्यू चाहिए, हमें चाहिए ये, बिल्कुल ये। आपकी ये वैल्यू तो ऑलरेडी आ रही है, तो इसके आगे और आपको कितना जाना है, ये आपका वन हो गया, टू, थ्री और फोर, इसके आगे आपको फोर और जाना है, वन टू थ्री फोर, आप ऐसे भी काउंट कर सकते हैं। तो मैं क्या करता हूं, इसमें एफ टू दबाता हूं, लास्ट में आता हूं, यहां पे लिखता हूं प्लस फोर और ब्रैकेट क्लोज, और ये देखिए ये आंसर दे चुका है अफगानिस्तान का four triple seven two five, यही है four triple seven two five. अब यही function हम कॉपी करते हैं, नीचे आते हैं सबसे नीचे, और यहाँ पे हम फॉर्मूले को पेस्ट कर देते हैं और मैं स्क्रॉल अप करता हूं और ये देखिए बिल्कुल सटीक आंसर दे गया है। जैसे अल्बेनिया देख सकते हैं आप four eight four six one five, okay, यहाँ पे देखिए four eight four six dot one five. और वापस हम नीचे की तरफ आते हैं, यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया एक जगह जीरो दिखा रहा है, क्यों? चेक कर लेते हैं। मैं ऑस्ट्रेलिया को कॉपी करता हूं, मैं एवरेज में जाता हूं अपने दूसरे टैब में, यहाँ पे कंट्रोल एफ और कंट्रोल वी क्योंकि ऑस्ट्रेलिया कॉपी कर लिया था, एंटर करता हूं और ये देखिए यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की वैल्यू ही नहीं है, तो यहाँ पे इसने जीरो वैल्यू है तो हमें भी जीरो दी। दैट मीन्स हमारा function offset के थ्रू बिल्कुल सही चल रहा है। आप यहाँ पे function देख सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आ गई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। अगर आपके पास भी excel के इंटरव्यू क्वेश्चंस हैं या excel के कोई भी क्वेश्चन है जो आप सॉल्व नहीं कर पा रहे, मेरे टेलीग्राम ग्रुप में पोस्ट करो, मुझे पसंद आएगी तो उसके ऊपर वीडियो जरूर लेके आऊंगा। और ये शीट अगर आपको डाउनलोड और प्रैक्टिस के लिए चाहिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप डाउनलोड करके मेरे साथ साथ प्रैक्टिस भी कर सकते हैं।